20 ऐसे topic class 10 physics CBSE board examinations के लिए जो आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। देखो, to be honest as a teacher मैं कभी आपको नहीं बोलूंगा कोई टॉपिक स्किप करें, बट अगर ऐसी एक हालात आती है जहां पर आपके पास टॉपिक्स पढ़ना क्या है, वक्त बहुत कम है, एग्जैक्टली क्या स्किप कर सकते हैं, ऐसा एक सिचुएशन आता है, तो यह है आपके सामने 20 टॉपिक्स फिजिक्स से जो आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, क्योंकि ये एग्जामिनेशन में डायरेक्टली नहीं पूछे जाते हैं और there is a very rare possibility कि पिछले 10 साल में वो शायद वो एक या दो बार आए होंगे, ठीक है, 99% नहीं आए हुए हैं, ठीक है। तो जैसा मैंने कहा, अगर वो नौबत आती है तो आप इस सेशन का इस्तेमाल कर सकते हो। बाकी एज इन जनरल जैसा मैंने कहा कि भाई साहब एज ए टीचर मैं नहीं प्रमोट करूंगा कि आप कोई भी टॉपिक स्किप करें, वक्त मिलता है तो काफी अच्छे से पढ़ाई करें। तो that's all people, welcome to this session. This is Abhishek, master teacher of physics at Vedantu. कैसी चल रही बच्चों जिंदगी? 10 मिनट के अंदर मैं वो सारे टॉपिक्स को बताने वाला हूं कि आएगा भी तो किस तरीके से आ सकता है, नहीं तो फिर नहीं आएगा, ठीक है। चलिए फिर शुरू करते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो make sure to hit the like button, share this video, subscribe to the channel, क्योंकि आप करोगे तभी तो बाकी बच्चों को पता चलेगा कि भाई ऐसा अमेजिंग सेशन यहाँ पर होता है, है कि नहीं। चलो फिर आगे बढ़ते हैं और मुद्दे पर आते हैं। आजा भाई आजा, आगे नहीं जाएगा ये, हाँ यहां से जाएगा, अच्छा ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं भाई साहब और पहले टॉपिक की बात करते हैं। तो क्या आप भी बस इसी वीडियो का इंतजार कर रहे थे? कर रहे थे क्या? कर रहे थे तो भाई चलो डरो मत, मैं आ गया हूं। <laughs> मैं आ गया हूं। शुरू करते हैं और सीधा मुद्दे पर आते हैं। लाइट चैप्टर से शुरू करते हैं, चैप्टर बाय चैप्टर करेंगे। लाइट चैप्टर का पहला टॉपिक जो डायरेक्टली नहीं पूछा जाता है, किसी भी तरीके में नहीं पूछा जाता है आपको बोर्ड एग्जामिनेशन में, वो है reflection and laws of reflection. ये एट्थ ग्रेड का टॉपिक है जो टेंथ ग्रेड में रिपीट हो रहा है इन जनरल ऐसे ही, लेकिन आपसे रिफ्लेक्शन और लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन का सवाल नहीं आता है, डेफिनेशन नहीं आता है, लॉ कोई पूछता नहीं आपसे बोर्ड एग्जामिनेशन में। सेकंड टॉपिक फ्रॉम लाइट है definition of spherical mirror lenses. Spherical mirror को डिफाइन करो, लेंस, स्फेरिकल लेंस को डिफाइन करो, ये सवाल भी आपको बोर्ड एग्जामिनेशन में नहीं आती है। You don't have to bother about that. आप इनके रे डायग्राम्स, टाइप्स वगैरह चीजों पे ध्यान रख सकते हो। अगर उन सारी चीजों पे आप ध्यान दे रहे हो तो ये तो आपको ऑलरेडी पता होना चाहिए, जो नहीं आता है मैं बता रहा हूं। तो इस सेशन को आप ऐसे लेना कि भाई साहब ये सवाल नहीं आते हैं बोर्ड्स में, ऐसे समझो, मोर देन कौन से टॉपिक आप मिस कर सकते हो, उससे ज्यादा इस सेशन को ऐसे लेना कि भाई ये टॉपिक से सवाल ऐसे नहीं आते, ठीक है। फिर बात होती है numericals and convex mirror. Convex mirror से जो न्यूमेरिकल्स होते हैं बहुत कम होते हैं, ज्यादातर न्यूमेरिकल्स कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स लेंस से आते हैं। कॉन्वेक्स मिरर से न्यूमेरिकल्स बहुत कम आते हैं बोर्ड एग्जामिनेशंस में, ठीक है, लेकिन इसका रे डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है। रिफ्रैक्शन की बात करें तो definition of refraction is not there in your syllabus.
Sorry, it's there in your syllabus but it's not there in your board examination for sure. Refraction का डेफिनेशन आपसे कोई नहीं पूछेगा। वैसे refraction through a rectangular glass slab एक वक्त पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हुआ करता था, अब वो नहीं रहा है, अब बहुत सारे सवालों ने इसको ओवरटेक कर दिया है। तो आप चाहो तो इस टॉपिक को स्किप कर सकते हो, but I would still suggest कि इस टॉपिक को एक बार देख लेना, क्योंकि ये जैसे मैंने बताया था कि भाई 99% पिछले 10 साल में एक या दो बार ये आया हुआ है, इसलिए मैं कहूंगा कि it's not a great topic to miss, but if in case you want to skip it you can. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं to the next topic, definition of relative refractive index नहीं पूछा जाता है आपको बोर्ड एग्जामिनेशन में। एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का डेफिनेशन हमेशा पूछा जाता है। अगर सिर्फ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी पूछे तो आपको एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का डेफिनेशन ही लिखना है, रिलेटिव का नहीं लिखना है और पूछा भी नहीं जाता है। रिलेटिव से न्यूमेरिकल्स आते हैं, हाँ बिल्कुल, डेफिनेशन नहीं। आगे बढ़ते हैं। वैसे ही कॉन्केव लेंस का न्यूमेरिकल्स इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कॉन्केव लेंस से न्यूमेरिकल्स ज्यादातर नहीं आते हैं। Convex lens of concave mirror जैसे मैंने कहा बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और फिर आगे बढ़ते हैं, मेरे ख्याल से लाइट चैप्टर हो चुके हैं, ह्यूमन आई की बात करने वाले हैं अभी हम। तो जैसा मैंने कहा मैं 10-15 मिनट के अंदर वीडियो खत्म कर रहा हूं, ज्यादा वक्त नहीं लूंगा आपका। टॉपिक्स नोट डाउन करिए और पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, पूरा फोड़ते जाइए। All the best. Human eye से शुरू करते हैं। ह्यूमन आई का जो पहला पार्ट है which is your defects of vision और पार्ट्स ऑफ ह्यूमन आई, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उन दोनों को आप स्किप नहीं कर सकते हो। कलरफुल वर्ल्ड्स में कुछ टॉपिक्स है जिसको आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, कुछ पार्ट्स है जो आप स्किप कर सकते हो। ठीक है, रिफ्रैक्शन थ्रू अ प्रिज्म, उसमें से एक पहला टॉपिक है presbyopia, sorry defects of vision में भूल गया मैं, प्रेस बायोपिया का सवाल नहीं आता, ये नहीं पूछा जाता आपसे कि प्रेस बायोपिया को डिफाइन करो। आ, उसके जो बाईफोकल लेंस का जो कॉन्सेप्ट है वो पूछा जा सकता है, लेकिन मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया के सवाल ही ज्यादातर आते हैं क्योंकि उनका करेक्शन, उनका रीजन, वो सारी चीजें होती हैं। प्रेस बायोपिया का सवाल बहुत ही कम आता है, so you can skip it if in case you want. अब बात करते हैं कलरफुल वर्ल्ड में रिफ्रैक्शन थ्रू अ प्रिज्म का जो आ, क्या कहते हैं डायग्राम है प्रिज्म का, वो ज्यादा नहीं पूछा जाता है। ठीक है, आ, तो आ, इसमें एग्जैक्टली डायग्राम बनाने के लिए नहीं बोला मैं, तो मैं ऐसा बोल रहा हूं कि डायग्राम को बनाओ, ऐसे सवाल नहीं आते हैं। जैसे मैंने कहा पिछले 10 साल में शायद एक ही बार ऐसा कुछ आया होगा जहां पर प्रिज्म का डायग्राम बनाने के लिए बोला है, लेकिन एंगल ऑफ डिविएशन ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। और प्रिज्म का ओवरऑल डायग्राम दिखता कैसे, जैसे लाइट रे ऐसे गई और ऐसे निकल जाती है, वो ऑप्शंस में चूज करने के लिए आ सकता है आपको भाई सही डायग्राम कौन सा है, लेकिन डायग्राम बनाने के लिए आपको नहीं आता है ग्लास स्लैब के जैसे। फिर बात आती है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन आपके सिलेबस में नहीं है, सिर्फ रेनबो फॉर्मेशन के दौरान आपको याद रखना है कि भाई टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन उसका एक पार्ट है, जवाब का एक भाग है, लेकिन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का डेफिनेशन, फिनोमेना क्या होता है, एग्जाम्पल, ये सारी चीजें आपके सिलेबस में नहीं है। This is one topic which we can, which you can completely ignore. मैं यही बोलूंगा कि इसको आप बेझिझक स्किप कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं होगा। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं to the next topic, that is apparent star position, यानी कि भाई आपको स्टार जो है थोड़ा ऊपर क्यों दिखता है, वो जो सवाल है वो बहुत बहुत कम आता है।
इनफैक्ट आता नहीं है। Uh, जैसे मैंने कहा था वैसे 10 साल में शायद शायद ही कोई ऐसा सवाल होगा और में जहां पर ये सवाल पूछ गया हो, ठीक है। Moving on forward, definition of atmospheric refraction and scattering of light बिल्कुल भी नहीं आती है, ठीक है। एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन का डेफिनेशन नहीं आता है, एप्लीकेशंस आती हैं। स्कैटरिंग ऑफ लाइट का डेफिनेशन नहीं आता है, उसके भी एप्लीकेशंस आती हैं। एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के एप्लीकेशंस होते हैं आपके वाई do stars twinkle, है ना, ये सवाल हो गया। Advance sunrise and delayed sunset, ये सवाल हो गया। स्कैटरिंग ऑफ लाइट का applications, why is the colour of the sky blue, why during the noon the sun's colour is white, है ना, why to an astronaut the sky looks black. ये सारे सवाल आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में इंपॉर्टेंट, लेकिन इनके डेफिनेशंस इंपॉर्टेंट नहीं है। ये सवाल डायरेक्टली आपको नहीं पूछा जाता है, ठीक है। मूविंग ऑन फॉरवर्ड, इलेक्ट्रिसिटी पे आते हैं अभी, one of your favourite chapters electricity. Electricity भी अगर आप सोचोगे सर इलेक्ट्रिसिटी में कोई टॉपिक ऐसे डिलीट मतलब नहीं आता है, हाँ नहीं आता है, कुछ टॉपिक्स है। To be very honest, magnetic effects एक लौता चैप्टर है जिसमें हर जिसमें से हर टॉपिक बदल बदल कर हर साल आता है बोर्ड एग्जामिनेशंस में। तो मैग्नेटिक इफेक्ट्स से मेरे पास बहुत कम टॉपिक है जो बोर्ड एग्जामिनेशन में नहीं पूछा जाता है। तो stay tuned for the magnetic effects chapter, will go reach there, but let's start with electricity. Electricity में आपको ये सुनकर बहुत ज्यादा ताजुब होगा कि इलेक्ट्रिक करंट का डेफिनेशन नहीं पूछा जाता है। चैप्टर इलेक्ट्रिसिटी है, इलेक्ट्रिक करंट का डेफिनेशन नहीं पूछा जाता है बोर्ड एग्जामिनेशंस में। साथ ही साथ इलेक्ट क्या कहते हैं आ, आपका इलेक्ट्रिक चार्ज का डेफिनेशन भी नहीं पूछा जाता है, फॉर्मूला भी नहीं पूछा जाता है। आपको न्यूमेरिकल्स शायद ही आ सकते हैं इलेक्ट्रिक करंट से, ज्यादातर न्यूमेरिकल्स आपको ओम्स लॉ से ही आते हैं इलेक्ट्रिसिटी का, लेकिन हो सकता है कि एक मार्क के न्यूमेरिकल्स में आपको इलेक्ट्रिक करंट का न्यूमेरिकल पूछ लिया जाए, लेकिन डेफिनेशन बिल्कुल भी नहीं। ताजुब हो रहा है, होना भी चाहिए। वैसे ही इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का जो डेफिनेशन है वो भी बेयर मिनिमम, मतलब अगेन पिछले दस साल में शायद ही एक बार हो जहां इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का डेफिनेशन पूछा हो, लेकिन इसके फॉर्मूला के बेसिस में आपको न्यूमेरिकल्स आते हैं, ओम्स लॉ के फॉर्मूला के बेसिस में बहुत सारे न्यूमेरिकल्स आते हैं। I hope you get the idea. अब सबके शॉकर के लिए, this going to be a very shocking news for everybody, resistance और रेजिस्टिविटी का डेफिनेशन बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछा ही नहीं जाता है। Nobody ask you what is the definition of resistance और रेजिस्टिविटी क्या होती है, ये सवाल बिल्कुल नहीं पूछा जाता है। रेजिस्टेंस से सीरीज और पैरेलल इंपॉर्टेंट है, फैक्टर्स अफेक्टिंग रेजिस्टेंस इंपॉर्टेंट है, रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी का डिफरेंस इंपॉर्टेंट है, लेकिन रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी का कभी भी डेफिनेशंस नहीं पूछा जाता है बोर्ड एग्जामिनेशंस में, अब तक मैंने नहीं देखा है पिछले दस साल में। तो हाँ, अगर आपको इन जनरल डेफिनेशंस मिस करने हैं तो आप मिस कर सकते हो अगर आपके पास वक्त ना हो तो। तो yes, we have now reach magnetic effects. कितना वक्त हो गया भाई? मैंने आपको आठ मिनट के अंदर तीन चैप्टर्स के बारे में बता दिया। Now it is magnetic effects. Magnetic effects के मेरे पास सिर्फ एक ही टॉपिक है जो बोर्ड एग्जामिनेशन में डायरेक्टली नहीं आता है, वो मैं आपको बता देता हूं। लेकिन वो बताने से पहले अगर आपको ये सोचना ही नहीं है, समझना ही नहीं है कि भाई क्या स्किप करना है क्या नहीं स्किप करना, बस पूरे जोर जोर से पढ़ाई करनी है, तो बेटा Drona बैच आपके लिए आ चुका है, जैन थर्ड से आ चुका है। और लेट मी टेल यू, कितने सारे बच्चों ने इसका भाई इसका, इसका भाग बन चुके हैं बच्चे और अपने स्कोर्स को ऑलरेडी इंप्रूव करना शुरू कर चुके हैं। Drona बैच में अब हमारी एवरेज रेटिंग आउट ऑफ 5 4.85 हो गई है, विच इज क्रेजी, जहां पर बच्चे अमेजिंग तरीके से हम सबको अच्छे तरीके से रेट भी कर रहे हैं। उन, इसका मतलब ये हुआ कि भाई उनको नोट्स बराबर टाइम में मिल रहे हैं, उनके सेशन के अंदर डाउट सॉल्व हो रहे हैं, सेशंस के अंदर मजा आ रहा है, सेशन में जो पढ़ाया जा रहा है अच्छा लग रहा है, और पीवाईक्यूज हो रहे हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, मोटिवेटेड है बच्चे। इसका मतलब ये हम समझते हैं। तो अगर आपको भी Drona का भाग बनना है तो सिंपल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Drona का लिंक है, जाइए अभी के अभी ज्वाइन करिए। और आप लोगों के लिए जो थोड़ा सा लेट हो चुके हैं, क्योंकि जैन थर्ड को आपका Drona शुरू हुआ था और फरवरी 16 को खत्म हो जाएगा, जो आप लोग थोड़ा लेट हो चुके हो, क्योंकि आप लेट हो, हम आपका हाथ अभी भी नहीं छोड़ना चाहते हैं। इसी वजह से Drona का जो हमारा लॉन्च प्राइस था वो 3000 पे था, लेकिन क्योंकि अभी ऑलमोस्ट एक हफ्ता हो चुका है तो हमने इसकी फीस कम करके 2500 कर दी है। So now only for 2500 rupees you can get Drona batch for the upcoming days for almost more than 30 days. और अब तक जो सेशंस हो गए हैं वो सारे सेशंस के लाइव रिकॉर्डिंग्स आप तक पहुंच जाएंगे, जिसमें भी जो सेशन के अंदर क्विजेस और लीडर बोर्ड्स बने थे उन क्विजेस का आप भाग दोबारा बन सकते हो, क्योंकि हमारे पास जो रिप्लेस होते हैं वो इंटरैक्टिव रिप्लेस होता है और सारे सेशंस के नोट्स भी आपको आपके डैशबोर्ड पे मिल जाएंगे। So do not miss out this opportunity, क्योंकि जैन 15 के बाद हम Drona बैच का एंट्री खत्म कर रहे हैं। इसके बाद फिर और हम Drona बैच पिच नहीं करेंगे, हम Drona बैच के बारे में आपको नहीं बताएंगे, ठीक है? प्लीज याद रखिएगा। That is it. Thank you so much for all the support of Drona till now guys. बहुत बहुत शुक्रिया आपका Drona का भाग बनने के लिए। बस वादा है हमारा, जो ही बच्चा Drona का भाग बन रहा है, आपके अपने अपने शहरों में, आपके लोकल न्यूज़पेपर में आपका हम चेहरा लगवा के दिखाएंगे टॉपर बनाकर, ठीक है, या तो परसेंटेज इंप्रूव करवाकर। आगे बढ़ते हैं और मैग्नेटिक इफेक्ट्स की बात करते हैं। उसके पहले बस एक छोटी सी चीज और, अगर आपको हमारे फ्री टेस्ट सीरीज का लुत्फ उठाना है तो कौन रोक रहा है, जाओ उठाओ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोबारा आपको मिल जाएगा ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज के दो लिंक। एक है हिंदी स्पेसिफिक लिंक, आपकी बहुत डिमांड थी कि सर आप हिंदी सब्जेक्ट का भी तो टेस्ट सीरीज लाओ, तो लो भाई ला दी हम 6 test papers for Hindi in the latest CBSE pattern with the PDF solution हमने ला दिया है। आप जाइए ज्वाइन कर लीजिए, फीस बिल्कुल जीरो है, लिंक पे क्लिक करिए, अभी ले लीजिए भाई, 10 सेकंड देता हूं। उसी के ऊपर या नीचे होगा all India test series for other subjects, SST, science, English, maths, basic और स्टैंडर्ड, उसका एक ही लिंक है और सारे सब्जेक्ट्स का वहीं पे। उन सारे सब्जेक्ट्स के तीन तीन टेस्ट पेपर्स हैं विद पीडीएफ सॉल्यूशंस, वो भी है फॉर एब्सोल्युटली फ्री। जाओ भाई, शायद ही कोई ऐसा प्लेटफॉर्म होगा जो आपको टेस्ट सीरीज फ्री में बांट रहा है, मैंने तो नहीं देखा, तो जाओ लुत्फ उठाओ, मजे करो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और फोड़ते हैं कि भाई साहब इसके बाद क्या आएगा। मैग्नेटिक इफेक्ट्स की बात करते हैं। मैग्नेटिक इफेक्ट्स में जैसे मैंने कहा था बेटा, मेरे पास सिर्फ एक ही टॉपिक है जो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में नहीं आता है, और वो है आपके ओरेस्टेड्स एक्सपेरिमेंट।
ठीक है। ओर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट क्या है उसको एक्सप्लेन करो। ये जो टॉपिक है, जो आपका सबसे पहला टॉपिक है इस चैप्टर का, वो नहीं आता है बोर्ड एग्जामिनेशंस में, लेकिन इसके बाद जो टॉपिक है straight current carrying conductor, Maxwell's right hand thumb rule, आपका circular loop, clock face rule, उसके बाद सॉलिनॉइड, सॉलिनॉइड का फिर आपके भाई अब versus bar magnet, force on a current carrying conductor, आपका, अ, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल, ये सारे के सारी चीजें आती हैं। स्पेशली आपका इस साल डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट ने कमबैक किया है, उसके जो टॉपिक्स है colour coding of wire, short circuit, overloading, earthing, ये सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं। So magnetic effects becomes one of the chapters जो छोटा है लेकिन काफी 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 परेशान कर सकता है आपको, ठीक है। चलो फिर इसी के साथ बच्चों सेशन को यहीं पे खत्म करता हूं। होपफुली मैंने आपका ज्यादा वक्त नहीं लिया। वीडियो अच्छा लगे तो make sure to hit the like button, share this video, subscribe to the channel. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Until this, Abhishek signing off. Peace people.